हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों RRC ग्रुप डी भर्ती को लेकर एक बड़ा बदलाव के साथ नई खबर निकल कर आया है। दोस्तों चलिए डायरेक्टली लेकर चलते हैं। इस वक्त मैं अवेलेबल हूँ नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर। यहीं पर ट्वीट करके कुछ RRC ग्रुप डी भर्ती के बारे में इंफॉर्मेशन आया हुआ है। सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने एक बात क्लियर करना चाहता हूँ। जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन दस तारीख को जारी हुआ था, उसमें बताया गया था कि RRC ग्रुप डी भर्ती परीक्षा आगामी जुलाई मंथ में आयोजित कराया जाएगा। दोस्तों दरअसल ये टेंटेटिवली बताया गया है, इसमें बदलाव हो सकता है। आप लोगों का परीक्षा शेड्यूल ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्द से जल्द आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अब मैं दिखाना चाहता हूँ कि क्या ट्वीट करके इंफॉर्मेशन आया हुआ है। नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर कुछ मिनट पहले एक ट्वीट करके इंफॉर्मेशन आया हुआ है कि एक्ट अप्रेंटिस को नहीं देना होगा फिजिकल टेस्ट, ग्रुप डी भर्ती में केवल कंप्यूटर आधारित टेस्ट में होना होगा पास। दोस्तों ये कुछ डिटेल में यहाँ पर न्यूज़पेपर में आज आया हुआ है इंफॉर्मेशन 12 मार्च को। आप लोग यहाँ पर देखिए क्या कुछ बताया गया है, थोड़ा सा आप लोगों को अच्छे से यहाँ पर विस्तार में बताया गया है। एक्ट अप्रेंटिस को नहीं देना होगा फिजिकल टेस्ट, ग्रुप डी भर्ती में केवल कंप्यूटर आधारित टेस्ट में होना होगा पास। दरअसल दोस्तों जो लोग अप्रेंटिस किए हुए हैं और ग्रुप डी भर्ती में फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं, उनको एक अपॉर्चुनिटी एक्स्ट्रा दी जा रही है। उनको अब फिजिकल नहीं करना पड़ेगा कोई भी। दोस्तों बोरी वगैरह जो बालू का उठाना था कुछ नहीं उठाना रहेगा, केवल कंप्यूटर आधारित जो टेस्ट होगा उन्हीं के बेसिस पर उनका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। कहने का मतलब है फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा उनको, बाकी स्टूडेंट को वही करना पड़ेगा, उनके रिगार्डिंग कोई चेंजिंग नहीं है। यहाँ पर आगे आप लोग देख लीजिए, विस्तार से बताया गया है। रेल मंत्रालय ने रेलवे के एक्ट अप्रेंटिस करने वाले अभ्यर्थियों की सबसे बड़ी मांग मान ली है। रेलवे की ओर से जारी नोटिफिकेशन के तहत अब रेलवे कोर्स कंप्लीटेड एक्ट को ग्रुप डी भर्ती में फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा, उन्हें केवल कंप्यूटर आधारित टेस्ट में उत्तीर्ण होना होगा। आगे जो मुद्दे की बात बताई गई है डायरेक्टली आप लोग वो देखिए। यहाँ पर बताया गया है ऐसे अभ्यर्थियों को अब फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा, यानी अप्रेंटिस यदि रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से आयोजित कंप्यूटर आधारित टेस्ट में उत्तीर्ण हो जाता है तो उसे मेरिट के आधार पर रेलवे में नौकरी दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर आधारित जो टेस्ट होगा उसी के आधार पर बहुत ही अच्छे तरीके से विस्तार से आज के न्यूज़पेपर में ये खबर प्रकाशित हो रखा है। ये खबर बिल्कुल जेन्युइन है। ऑफिशियल वेबसाइट पर कल ही नोटिफिकेशन जारी करके रेलवे ने बता दिया था। एक्चुअल में दोस्तों बहुत अच्छी खबर है, जो भी अप्रेंटिस कैंडिडेट किए थे उनका डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा, फिजिकल देने की जरूरत उनको नहीं पड़ेगा। कितने चरणों में आपकी परीक्षा होगी वेबसाइट पर जल्द से जल्द नोटिफाई कर दिया जाएगा, क्योंकि आक्रोश अभी भी लोगों का परीक्षा को लेकर ग्रुप डी के शांत नहीं है और रेलवे मंत्री जल्द से जल्द उस पर एक्शन लेंगे। दोस्तों जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी डेफिनेटली आप लोगों तक इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना।